नमस्कर, हिंदी हाइवे में मैं डॉक्टर यूस प्रशाद आप सबों का स्वागत करता हूँ जैसा कि आप सभी जानते हैं कि मैं अपने इस कारिक्रम में आपके साथ साहित्ति पे चर्चा करता हूँ आज मैं आपके साथ ये चर्चा करने जा रहा हूँ कि कहानी क्या है हम लोग अक्सर कहानिया पढ़ते हैं लेकिन यदि पूछा जाए कि कहानी के लक्षन क्या है हम कहानी किसे कह सकते हैं तो फिर इसका जवाब ढूनना थोड़ा मुश्किल हो जाता है तो आएए आज हम जाने कि कहानी क्या है इसके लक्षन क्या है इसके उद्देशी क्या है और इसके कितने प्रकार हो सकते हैं कहानी या कथा सब्द का साब्दिकर्थ है कहना इस अर्थ के अनुसर जो कुछ भी कहा जाए कहानी है लेकिन वास्तम में ऐसा नहीं है विशेश अर्थ में हम किसी विशेश घटना के रोचक ढग से वर्णन को कहानी कहते हैं कहानी के शरूप को पारिवासित करने के अनेक प्रियाज किये गये हैं और अनेक विद्वानों ने इस बारे में अपने अपने विचार दिये हैं प्रेमचन्द ने कहानी के बारे में कहा है, कहानी एक ऐसी रचना है, जिसमें जीवन के किसी एक अंग या किसी एक मनोभाव को प्रदर्शित करना ही लेखक का उदेश रहता है. अग्ये ने कहानी के बारे में कहा है, कहानी जीवन की प्रतिच्छाया है और जीवन स्वेंग एक अधूरी कहानी है, एक सिक्ष है जो उमर भर मिलती है और समाप्त नहीं होती. तो इसी बारे में जैनेद्र ने ये कहा है कि कहानी तो एक भूख है जो निरंतर शमाधान पाने की कोशिस करती है कहानी के बारे में ऐसा कहा जा सकता है कि यह साहित्ती की एक गद्यात्मक विधा है जिसमें जीवन की घटनाओं को इस प्रकार प्रस्तूत किया जाता है कि पाठक या सुरोता सम्वेदन सील हो उठता है और कभी-कभी तो वह स्वैंग को उस कहानी का पात्र समझने लगता है यद्दिपी कहानी साहित्ती की सबसे प्राचीन विधा है पर पिछली दो सताब्दियों में उसके रूप में बहुत अधिक अंतरा गया है प्राचीन काल में जो कहानिया लिखी गई और आज जो कहानिया लिखी जा रही है उसमें जमीन आस्मान का अंतरा चुका है उधारन के लिए हम प्राशीन कहानियों में पंचितंत्र या बैताल पचिसी की कहानियों को देखें और आधुनी कहानियों को देखें तो यह अंतर बिल्कुल साफ दिखाई देता है मानव जिवट के किसी एक पहलू भावना या घटना पर कथा के माध्यम से प्रकाश डालना ही कहानि का मोर उद्देश रहता है अब यहाँ पे सवाल यह होता है कि यही सारे तत्व तो उपन्यास में भी होते हैं फिर कहानि और उपन्यास में क्या अंतर है दरसल कहानि और उपन्यास के तत्व एक ही होते हैं पर उपन्यास में जीवन और जगत का जितना विस्तार पुर्वक वर्णन होता है उतना कहानि में नहीं होता है यही कारण है कि कहानी का आकार उपन्यास की अपेक्षा काफी संचिप्थ होता है और इसे हम एक बैठक में पढ़ सकते हैं अपनी प्रकिर्ती और गठन में भी यह उपन्यास से बिलकुल अलग हो जाती है आज लोगों का जीवन काफी व्यस्त हो चुका है लोगों के पास इतना समय नहीं है कि वे काफी समय देकर एक उपन्यास को पढ़े इसलिए उपन्यास किया पेक्षा आज के जीवन में कहानी ज़्यादा चर्चित है, लोग कहानियों को पढ़ना ज़्यादा पसंद करते हैं एक्ता और प्रभाव की तिब्रता ही कहानी कला की मुख्य विसेस्ताएं हैं अब हम कहानी के तत्तों की बात करें विसेवस्तु यानि कथानक, पात्र या चरितचित्रन, कथोब कथान या समबाद, देशकाल या वातावरन, भाशा एवंशैली, उद्देश तथा सिर्षक, कहानी के आवस्यक अंग माने गये हैं यदि इन में से एक भी चीज कहानी में नहीं है, तो वह कहानी के स्रेणी में नहीं आ सकती अब हम कहानी कला के विभिन्य तत्तों के आधार पर या जानेंगे कि कहानी के कितने भेद किये जा सकते हैं तो आप ये जाने है कि कहानी कलाय के विभिन्ने तत्तों की आधार पर कहानी के समानित चार भेध किये जाते हैं. प्रतिकवादि या सांकेतित कहानि का एक वर्ग और भी किया जा सकता है. जहां तक कहानी के भेद की बात विशे की द्रिष्टी से है तो विशे की द्रिष्टी से कहानी के सामाजिक, मनोवैज्यानिक, एतिहासिक, वैज्यानिक, साहसिक, आदी अनेक भेद किये जा सकते हैं तो ये थे कहानी के बारे में कुछ जानकारी जिससे आपको ये असपस्ट हो जाएगा की कहानी क्या होती है कहानी का उद्देशी क्या होता है, कहानी के तत्तु क्या होते हैं और कहानी के कितने भेद किये जा सकते हैं अंत में कहानिया और उपन्यास के बारे में मैं एक बात और बता दूँ कि कहानिया और उपन्यास में एक बड़ा अंतर ये होता है कि कहानी अगर एक फूल है तो उपन्यास फूलों का गुलदसता है मुझे उम्मीद है कि अब कहानी के बारे में आपकी जानकारी जरूर पहले से थोड़ी बढ़ गई होगी अगले अपने इसकारी क्रम में मैं आपसे फिर मिलूँगा तब तक के लिए मैं आपसे विदा लेता हूँ